आप सभी का स्वागत है Ravizone farming leader में। मैं रवि त्यागी आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम बात करेंगे अपने छोटे नन्हे काफों के बारे में कि उन्हें हम अच्छा हष्ट-पुष्ट कैसे बनाएं और एक आदर्श पशु वो कैसे बने, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। तो किसान साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे बछड़े बछड़ी, हमारे कटड़े या कटड़ी ज़्यादातर पेट के कीड़ों के रोग से ग्रस्त होकर 80% से ज़्यादा हमारे काफ जो है वो मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमें अपने बछड़े बछड़ियों की deworming करनी चाहिए। लेकिन एक सबसे बड़ी समस्या है कि छोटे बच्चे की deworming करते हुए हमारा जो किसान भाई है वो डरता है, डरता है कभी इसे नुकसान ना दे जाए, अभी ये छोटा है, बहुत सारी बातें उसके दिमाग में आती हैं। तो उसी को सोचते हुए, उसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने सोचा है कि क्यों ना हम कुछ ऐसा उपाय करें जो वो कारगर भी हो और किसी तरह की परेशानी ना हो। तो साथियों, हमें बिल्कुल ऐसा उपचार करना है जो बिल्कुल हमारे पास है, हमारे घर में है, हमारे आसपास है। तो उसके लिए हम लेंगे एक पान का पत्ता। ये आप देख सकते हैं, एक पान का पत्ता, केवल एक पान का पत्ता। और लेंगे अजवाइन। हर रसोई में, हर किचन में अजवाइन है। तो एक पान का पत्ता और 10 ग्राम अजवाइन, यानी कि एक तोले अजवाइन हम ले लेंगे। पान के पत्ते को हम बहुत बारीक बारीक काट लेंगे, बारीक काट के और इसे पूरी तरह जो है मसल लेंगे। मसलने के बाद जो हम 10 ग्राम हमारी जो अजवाइन है, उस 10 ग्राम अजवाइन को कूट कर हम बारीक पीस लेंगे। और इन दोनों चीज़ों को एक जगह मिलाने के बाद फिर हम लेंगे 3 कप पानी। 3 कप पानी में इस पान के और अजवाइन के मिश्रण को डालेंगे और उसे हम तब तक उबालेंगे जब तक वो आधा रह जाए। जब वो मिश्रण उसमें अच्छे से उबल जाएगा, बिल्कुल मेस हो जाएगा, तो उसे हम पानी को ठंडा करेंगे और छानेंगे। छानने के बाद जो पानी उसमें आधा बचा हुआ है उसे हम अपने नन्हे काप को पिला देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे CALF की, हमारे जो नन्हे बच्चे हैं उनकी deworming हो जाएगी। कई बार हमने देखा है कि हमारे जो बच्चे हैं उनकी आंखों में ढीड़ आती है, उनका पेट फूला सा रहता है, वो सुस्त रहते हैं, उनका जो है बार बार उन्हें लूज मोशन होते हैं, दूध जो वो पीते हैं वो दूध पचता नहीं है। उसका यही कारण है कि हमारे जो नन्हे बछड़े बछड़ी हैं उनके पेट में कीड़े होते हैं, वर्म होते हैं। जब ये दवाई देने से वर्म ख़त्म हो जाएंगे तो हमारा जो बच्चा है वो दूध भी अच्छा पिएगा और अच्छी ग्रोथ करेगा और आगे चल के एक आदर्श पशु कहलाएगा और आगे जो है बहुत ही अच्छे से वो काम करेगा। तो साथियों, आपने अपने छोटे बच्चों की deworming की ये वीडियो देखी। अगर ये मेरी बताई हुई बातें आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone farming leader से।